कि ति हम ने ये दिखा कि हमारे पास कोई गरे कंड़्टर हो उसे हम लोग क्या करें कि हम बैटरी के साथ कैंड़ करते हैं तो करन्ट के फ्लो हूने कि जैसे वह कंड़ी है उसके अरौण मगनेटिक फिल्स appear हो जाते हैं जिसके वो चो conductor है वो electro magnet बन जाते है मतलब कि वो एक ऐसा device बन जाता है जो कि electric effect भी रखता और magnetic effect भी रखता है और electricity के passage की वज़ा से उसके अंदर जो है magnetic properties appear होना जूद हो जाते हैं आज भी हम अपने काम को कुछ इसी से करेंगे हम यह देखना चाहेंगे कि कि किए conductor के उपर magnetic कॉपर की स्ट्रिप के इन दोनों कॉपर की स्ट्रिप को जो है हम लोग बैटरी के साथ कनेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से एक वायर हम लोग ने यहां से लगाई और एक वायर यहां से लगाई यहां से बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को कनेक्ट किया और यहां से बैटरी में जो है current flow करना शुरू हो जाए है यह हमाई पर switch है यह हमाई बस battery B है और यह हमाई बस copper की strip है अब हम क्या करते हैं कि हम लोग यह conductor लेते हैं उस conductor को जो है conductor इस shape का है कि उसे जो है इस के उपर हम लोगों ने दोनों strip के उपर रख दिया है इस तरीके से यह हमाई बसे conductor है जिसे हम लोगों ने इन copper की जो है strip के उपर डाल दिया है इस तरीके से अब क्या होता है कि यह conductor इसे हम लोग ने इन दो copper के strip के उपर रख दिया और यहां से हम लोग ने अपने आप जो switch है इसे भी close कर दिया कर अधुक्र करने सी अब हमारे करण्ट की डिरेक्शन है वो इस तरीके सी है कि current उसके अंदर से इस तरीके से फ्लो करता हुआ यहां पर इस conductor के अंदर भी इस direction में अप र डिरेक्शन में फ्लो करता हुआ यहां तक आ जाता है और circuit को complete कर देता है अब क्या होते है कि हमें ये मालूम है कि इसके अंदर से current flow कर रहा है तो current के flow करने के बिराज से इसके अंदर भी magnetic effect आ जाता है अब हमारे जो circuit है इसके पर magnetic effect आ गया है अब क्या होता है कि हम लोग इस चेक करने के लिए कि अगर हम किसी conductor को इस magnetic building रखें तो क्या उस conductor के उपर magnetic effect आ सकता है या नहीं उसके लिए हम लोग ने क्या किया कि conductor को पकड़ा उसकी जो है इन दोनों स्ट्रिप के उपर इस तरीके से रख दिया अगर यह जो conductor है हमाँ पस अगर यह इलेक्रो मागनित बन गया है तो इसके अराउंट है हमाँ बस magnetic field अपेर हो जाती है और magnetic force हो जाती है जो कि FM से हम लोग रिप्रेजन कर सकते हैं यह magnetic force है यह magnetic field की वरा से आई है जो कि हमें मालूम है कि अगर किसी conductor के साया अंदर से जो current flow का जाओ तो इसके side पे क्या होता है कि magnetic field अपेर हो जाती है जो कि circular direction में होती है जब यह circular direction में है तो इसके जो force है फम जो कि magnetic force है वो भी तो circular direction में आएगी तो basically अब यहां पे क्या है कि हमाँ हमारे पस magnetic field है और यहां पर हमारे पस magnetic field की वरे से magnetic force भी आ जाती है अब होता क्या है कि यह magnetic force जो है तो होता है कि सबसे पहले हम लोग यह चाह करेंगे कि हमारी magnetic force तो आ गई यहां पे magnetic field भी आ गई लेकिन यह magnetic force की इस direction में लग रही है यह इस direction में लग रही होता क्या है कि ह हमारे पास जो है एक रूल है जिसे हम लोग राइट हैंड रूल कहते हैं यह हमारे पास जो है राइट हैंड रूल होता है जिसे हम लोग यूज करते हैं यह चेक करने के लिए कि हमारे Marvel indirect reward Direction किस तरफ है कि हम लोग हमाँपस इस करे का हम लोग basically हमारा जी है वह इस तरीके का होता है कि यह हमारे पास जो है यह हमारा हैंड है और इसे फ्मारा से भूचे कर käytए बिना लेएं ताकि आपको भी असानी ओ समझाने में यह हमारा हैंड है हमारी magnetic field को और यग था हमारा प्राल है कि ठल ये हमारा करती है लिए हमारे यह हमारा है है और यह हमापस थम इस तरीके से हम लोगं ही अपनी सिंगलस को जो है वो बंग कर लिया होता है हूं है वापकी आपकाई है यह elephant finger तो यह जो आपका thumb है यह indicate करता है current को जो कि इस डिर्सक्षन में जा रहा है और यह आपकी magnetic field का curve होना यह जो आप इस नो जो-र होती है कि आपके किस तरफ है तो यह जो है चीज़ आपको represent करके आपके fingers का curve होना और आपके palm की जो direction है वहाँ को बता देती है कि magnetic field की direction basically इस तरह है तो होता है कि आपके magnetic field की direction आपको मिल जाती है जो कि इस तरह है यहाँ पर भी हमारी एक magnetic field होती है और यहाँ पर भी हमारी एक magnetic field होती है और जो हमारी magnetic force होती है वो इस direction में होती है अगर आप इसे सीधा करके hand में भी देखेंगे तो यह आपका सीधा hand है और आपका जो current की direction है वो आपकी जो magnetic field है उसकी direction की तरफ आपने पहले finger कर लिए वो आपको पता चल गया किया कि आपने सिर्फ current को consider करना होता है current की consideration से आपको यह पता चलेगा कि आपकी जो है magnetic force की direction मे है अगर आपने सिर्फ magnetic force को check करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है आपके उपना hand close कर लेना है और अपने shift thumb को उस direction में कर देना है जहां पर आपका current जा रहा है बस आपने इतना सा काम करना है जिब आपने thumb को कर दिया जाहां पका current flow कर रहा है तो बागी की बाद जो आपकी fingers है वो जिस direction में curve है उस direction में जो है आपका magnetic force होती है जैसे कि आप इससे करके देखें कि आप अपना right hand ले उसमें आप अपने पूरी की पुरी fingers को close करें और thumb को उस direction में कर दें जिस direction में इस पर conductor से crank flow कर रहा है जो कि बिल्कुल सामने के तरफ जा रही है जैसे कि य यहाँ पर हमारे पास एक strong magnetic field आ जाती है और यहाँ पर जो है हमारे पास थोड़ी से weak आ जाती है यह हमारे पार जो है weak magnetic field आ जा जैती है तो strong सी इस conductor को push करती हूं il िने और Though जो के में तो हमारे पास जो है यह strip कर जाता है यह जो हम आप इस conductor का मुव करना है यह बिसकली हमें कर देता है कि इस पुरी की पुरी circuit के अंदर तो magnetic effect था लेकिन जैसे हम लोग दे इस conductor को भी इस strip के उपर रख दिया है तो current की passage के वड़ा से उसके के अंदर भी magnetic force appear हो गी है उसके अंदर भी magnetic field आना चुरू होगी और magnetic field के वज़ा से इसके अंदर magnetic force आई है और magnetic effect प्रोड्यूस होना चुरू हो गए है अब basically यह जो magnetic force है जिसके हम लोग FM से represent कर रहे हैं यह magnetic force किन किन factors पर depend करती है यह basically जो magnetic force है हमारे पास FM यह depend करती है कि हमाँ पस कितनी magnetic field है क्योंकि जाहिर है जितनी ही strong होगी उतनी हमाँ पस magnetic force produce होगी क्योंकि magnetic field की वज़़ से ही magnetic force हाती है तो जितनी हमाँ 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 फूर्स मगनेटिक force पे strong गएगी जो कि उस conductor के पर act कर रही है यह यह directly related होगी हमारे current के साथ क्योंकि हमें मालूम है कि अगर हमारा का conductor है उसको हम लोग ने बैटरी के साथ connected कर दिया है इस तरीके सी बैटरी के साथ connected है तो इसके अंदर से जो है तो हमारे इंडरेक्टली जो है magnetic force यह डिर्क लीड रिलेटी होती है हमारे पास current से लेकिन आती कहां थी प्रशिक्द की प्रसेंस के वड़ा से है इसके बाद जो हमारे मियनेटिक फील्ट है यह डिलेक्टली रिरेक्टली होती है हमारे पस conductor की लेंग से हमारे पस जैसे इसे तरीके से अगर आप एक ऐसा कंडुक्टर यूज़ करते हैं जिसके लिए टू मीटर है इससी बात है जितनी लंबी लेंग्ट होगी उतनी ही ज्यादा उसमें से करन्ट फ्लो करेगा उतना ही उसके आरांट है वह ज्यादा सर्कुलर डिरेक्शन में पर इसका रेडियस सब्सक्राइब करने जाएगा और उतनी जादा हमाएपस strong magnetic field और magnetic force होगी तो basically magnetic force जो है इन तीन factors पर depend करती है जो के B, I, L है याई जैनी कि B उसके magnetic field, I जो है उसका current जो कि इसके अंदर से फ्लो का रहा है उस conductor के अंदर से और L उस conductor की लेंद के उसकी लेंद कितनी है जिसके अंदर से current flow हो रहा है और current के flow होने कि यह बिएसे around magnetic field produce होई है और उस magnetic field ने magnetic force को appear दिया है तो इन चौरो factors को हम तीनो factors को हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं कि FM जो है directly related है I, L, और B के साथ इसके इलावा एक यहाँ पर हमाँ पस एक और फेक्टर भी होता है जिसे हम लोग साइन अलफा कहती है अब साइन अलफा जो बेसिकली एंगल है L और B के दर्मियान जो भी सी के लिए यह बताता है कि आपका कंड़क्टर किस डिरेक्शन में पढ़ा है और आपका कंड़क्टर जो है इस डिरेक्शन में पढ़ा हुआ है जैसे कि हमारा कंड़क्टर भी उसी डिरेक्शन में पढ़ा है यह कंड़क्टर की लेंथ है इस डिरेक्शन में और हमारे जो B है वो भी इस तरह अफ़र डिरेक्शन में तो यहां पे जो अलफा है चुकर यह पारलल है तो यहां पे अलफा जीरो है लेकिन क्या होता है कि हम लोग यह चीज़ देख रहे हैं कि हमारे मिगनेटिक फिल्ड और यह जो चीज़ है हमारे पास L उसकी डिरेक्श में लगां जाथी के साहँ में बड़ा ज्रूरी नहीं है कि हमारा कंडुकर हमारी पारलल ही हो क्यों हम लोग है और बतास जो है वह 90 पर हो यहां पर 45 हो सकता है 60 हो सकता है 70 फृश भी अंगल सकता है इस पने हम दो कह सकते हैं कि एफуш warrior x έ meny bright ipata 75 के साथ में डि फ़िता है रिलेटीड लिनिशिता की साथ इस तरी किसे हम नहीं बता सकते में सकते है यह नहीं नहीं पता है कि यहांबर साइन आलफा के साथ ही बताना पड़ेगा हमारी एफ एम है डिरेक्ली रिलेटिड है आई एल और बी के साथ और साइन आलफा इसनी आ जाता है क्योंकि हम लोग जो है एंगल की बात करते हैं बिट्वीन और और बी की यह बिसिकली हमापस क्रोस प्रोडक्ट आजाता है क्रोस प्रोडक्ट हमें मालूम था कि हमापस क्रोस प्रोडक्ट है वह आई एल बी की हमें पर साइन अलफा लगा दें तो यह चीजिस्व हमां बताती है कि हमां आप सो मैंगनेटिक वो व है वह भी एक जो है यह क्रोस प्रोडक्ट आजाता है जो कि I llb को रहुत है अब क्या होता है कि हम डिफ्रेंट को देख लेते हैं कि कब हमा बस आज मैंकनेटिक किसी भी के ओपर मैकसिमम होती है मिनिमम होत तो हम आपस magnetic field जो है वो भी 0 होना शुरू हो जाएगी magnetic field 0 होगी तो मतलब है magnetic force को भी 0 होना शुरू हो जाएगा देखा जाएगा अगर इस चीज़ को हम लोग फॉर्मुले से देखने तो फॉर्मुला के कहता है कि i l b into sin alpha है अगर i को मैं यह पर प्लेस कर दूँ चुकि यह product है तो सारी के सारी value ही 0 हो जाती है जिए इसके पीचे थेरी कहने थेरी यह है कि अगर किसी चीज़ का current 0 हो जाता है तो current 0 होना का मतलब है कि इस circuit के अंदर से आप कोई भी electricity पास नहीं कर रही अगर किसी conductor के अंदर से electricity पास नहीं करेगी तो वह electromagnet बने गा ही नहीं और electromagnet नहीं बने गा तो उसके अरॉंट वे magnetic fields नहीं होगी तो magnetic force भी 0 हो जाती है तो इस चीज़ को हम लोग formula से भी ब्रूप कर सकते हैं कि हम direct IQ value लगाएं और IQ value लगाने से हमाई पास जो है जीरो की value आ जाती है तो हम पाइक experimental भी और theoretical भी बता सकते हैं कि किस तरीके से magnetic force 0 हो जाती है कुछ factors को 0 करने से या उनको खतम करते ने से अगर अब दूसी बात यह कि है कि current flow हो रहा हो और कुछ situation हो जाए कि हमाई पस magnetic force रहा हो 0 हो जाए magnetic field जो हो 0 हो जाएगी तो उस conductor के अंदर magnetic force है वह 0 होना शुरू हो जाएगी अगर इसे हम लोग फॉर्मिल से देखे हैं तो फॉर्मिल से इस तरीके से देख सकते हैं कि i lb into 9 alpha है अगर बी की हमारे पस जो magnetic force है magnetic field उसकी direction और conductor की जो length है अगर तो वापस में पर्पेंडिकल है तो में पस maximum जो है force आजाएगी magnetic force जो कि उस conductor के पर act कर रही है लेकिन अगर magnetic field और जो कि हमारे पस है उसकी length conductor की वापस में parallel आ रहे हैं तो इस case में हमारे पस जो है magnetic force वो minimum आगती है यह उससे आप कह सकते हैं कि approximate equals to zero आ जाती है similarly कि यह zero आ गए तो इसको जायर सी बात है angle से हम लोग related करते हैं और angle से किस तरह से कि यहाँ पर sin alpha की value डाल देते हैं तो sin alpha की value डाल दे हैं चाहे तो conductor parallel हो या anti parallel तब हमारे पस हमें magnetic force zero ही रहती है और अगर conductor magnetic field के साथ बिलकुँ perpendicular है तब हमारे पस जो है force maximum आ जाती है और for example at some angle है 45 पे 60 है 75 पे किसी भी angle पे तो तब हमारे पस जो है moderate value आती है magnetic force की जो के उस वक्त उस conductor के ओपर act कर रही है अब यह जो भी है different experiment में हम इसे different terms से represent करते हैं for example कि अगर हम किसी conductor के ओपर magnetic field का effect देख रहे हैं चुकिए हम लोगों यहां पे conductor की ओप magnetic field का effect देखते हुए उसकी magnetic force को निकाल है अब अगर मैं यह चीज़ बताऊ आपको कि for example आप suppose कर दीजिए कि आपको जो conductor है वो magnetic field के सर नाइंटी के अंगल पर होनी के अड़े से जो स्काइन आलफा की value है वो तो maximum होगी वो वान होगी अगर मैं इस one को यहां पर put कर दूँ तो basically मैं पास जो F maxima F है हमारे पास जो कि हमारे पास magnetic force है उसकी महरूस सिंपले IL भी लिखी जा सकती है और अगर मुझे यह B के बारे में बताना हो कि B इस case में क्या कहते है या हम इसे किस term से बुला सकते हैं अगर हम magnetic force का effect देख रहे हों किसी conductor के उपए तो क्या होता है कि IL और यहां पर हम बारे में relationship निकालना है ना तो यहां पर IL रहा जाता है और यह जो B है इसे हम लोग अगर मैं separate करना चाहूं तो FM के नीचे हम लोग जाकर IL को divide कर देते हैं जो कि अब बताता है कि जो B है यह B basically हमारे बस magnetic induction है यहां पर मैं लिख देती हूं कि हमारे बस basically magnetic induction है in terms of magnetic field on a conductor placed in a magnetic field आप क्या होते कि magnetic induction बन गए यह magnetic induction जो है आपके सरी कसे define कर सकते हैं आप इसे यह बता सकते हैं कि for example अगर आपके पस कोई conductor है जिसकी length one meter है और उसके अंदर से current flow कर रहा है वह current one ampere है और one meter की length के अंदर से अगर one meter का current flow कर रहा हो और उसकी वजासे उस conductor के ओपर जो है one newton की force जो है experience किया जाए कि one meter one newton की वर्के force उसके उपर produce हो गई है तो इसे आप कह सकते हैं कि one newton की जो force produce हुई है उसकी वज़ा से यहां पर जो है one tesla का magnetic induction produce हुआ है basically हम इसकी unit को define कर रहे है जो magnetic induction का unit होता है उसे हम लोग कहते हैं कि यह हमारे पस tesla है tesla basically क्या है यह हमारे पस newton divided by empire into meter के equal आ जाता है मतलब कि वो एक newton की force tesla किस तरहा define कर सकते हैं कि यह वो magnetic induction है जो उस सब produce होती है जब किसी 1 meter के length के conductor के अंदर एक current flow होने किया जैसे उसके अंदर जो है एक newton की force produce हो जाए तो उस पे जो magnetic induction है वो एक tesla का produce होगा तो इस तरीकी से आप किसी की भी conductor के उपर magnetic induction को भी define कर सकते हैं आप magnetic force में निकाल सकते हैं आप उस conductor के length भी निकाल सकते हैं और आप उस conductor के अंदर से फ्लो करने वाला current भी निकाल सकते हैं इसे हम इस तरीकी से लिख सकते हैं कि एक tesla की जो value है वह हमारे पस यहां पर G के equal हो जाती है तो यह हमारे पस tesla की value है यह जो G है इस जी बिसिकली हमारे पस इस तरीकी से आप tesla को भी define कर सकते हैं जो के magnetic induction का unit है आप magnetic force की बारे में भी बिता सकते हैं कि किस तरीके से किसी conductor को magnetic field की अंदर रखने से उसकी अंदर जो है कि magnetic force इस conductor के उपर किस वक्त maximum होगी किस वक्त minimum होगी और किस वक्त एक्सरम एंगल पर जो है वो certain value आप पर देगी